Hey beautifuls, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त होममेड नेचुरल रेमेडी लेकर आई हूँ, जिसका यूज़ करने के बाद आपके बाल बहुत ही ज़्यादा लंबे होंगे और वो जड़ से मजबूत हो जाएंगे। अगर आपने बहुत सारे उपाय कर लिए हैं, बहुत सारे ट्रीटमेंट अपने बालों पे कर चुके हैं, उसके बाद भी आपके बाल झड़ते रहते हैं, टूटते रहते हैं और लंबे नहीं हो पा रहे, तो आप ये ट्रिक एक बार ज़रूर आजमाइएगा। आज का ये नुस्खा आपको इतना ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाएगा और बहुत ही जल्दी इसका असर भी आपको दिखने लगेगा। आपके बाल इससे मजबूत होने लगेंगे और बहुत ही तेज़ी से लंबे होने लगेंगे। आज का ये नुस्खा हम सरसों के तेल में यानी कि मस्टर्ड ऑयल में बनाएंगे। अगर आप में से किसी को भी सरसों का तेल सूट नहीं करता है, वैसे तो ज़्यादातर सबको सूट कर जाता है, मगर बाई चांस अगर किसी को ये सूट नहीं करता है तो आप कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल का तेल भी यूज़ कर सकते हो। तो इसको कैसे बनाना है और कैसे लगाना है मैं आपको ये सब बताऊंगी स्टेप बाय स्टेप, और लास्ट में लगा कर भी दिखाया है मैंने, तो आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको क्लियरली ये समझ में आएगा। और हाँ, एक और बात, अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, इससे आपका प्यार झलकता है और हमारा मोटिवेशन थोड़ा सा अप हो जाता है। तो इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको सबसे पहले लेना है सरसों का तेल यानी कि मस्टर्ड ऑयल। मैंने यहाँ पे दो चम्मच सरसों का तेल लिया है, आप अपने अकॉर्डिंग ज़्यादा भी कर सकते हो। तो आपने अब नेक्स्ट इंग्रेडिएंट डालना है जो कि है शिकाकाई पाउडर। मैंने यहाँ पे आधा चम्मच शिकाकाई पाउडर डाला है। अगर आपने ज़्यादा ऑयल लिया है तो उसके अकॉर्डिंग आप इसको भी ज़्यादा कर सकते हो। आपको ये पाउडर बहुत ही ईजिली पंसारी की शॉप पे मिल जाएगा, या तो आपको ये बहुत ही ईजिली पतंजलि स्टोर पे मिल जाएगा और ऑनलाइन भी बहुत ही ईजिली मिल जाता है। आपको तो पता ही होगा कि हमारे बालों की ग्रोथ के लिए और उसको टूटने से रोकने के लिए शिकाकाई का यूज़ बरसों से होता आ रहा है। हमारी दादी नानी यूज़ किया करती थी, जो कि काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है हमारे हेयर ग्रोथ के लिए। और फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हो कि इस तरह की और वीडियोस देखना तो आप हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में ही नोटिफिकेशन बेल दबाएं अपडेट्स के लिए। अब आपने इसमें लास्ट इंग्रेडिएंट मिलाना है जो कि है आंवला पाउडर। हमने आंवला पाउडर भी इसमें आधा चम्मच ही डालना है। एक बात का आप खास ध्यान रखें कि अगर आपने ऑयल ज़्यादा बनाया है, आपने उसमें शिकाकाई पाउडर ज़्यादा डाला है, तो उसके अकॉर्डिंग ये भी आप ज़्यादा डालोगे। अगर आपने नहीं डाला है, अगर आपने बराबर सबका मैंने जैसा आपको बताया है मेजरमेंट, फिर उतना ही आप ये भी रखिएगा। आंवले को अमृत फल कहा जाता है और हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है और एक मैजिक के जैसा काम करता है। आंवले में ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो कि आपके बालों को सफ़ेद होने से रोकता है, आपके बालों को गिरने से रोकता है, टूटने से रोकता है और आपके बालों को दुगनी स्पीड से बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। अब आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है इन सभी इंग्रेडिएंट्स को। एक हमारा मैजिकल नुस्खा अब ये रेडी हो चुका है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसको लगाना कैसे है, अप्लाई कैसे करना है।
अब आपने सिंपली क्या करना है, अपने फिंगर टिप्स पर इस ऑयल को लगा लें, या तो आप कॉटन का भी यूज़ कर सकते हो। आप इस ऑयल को लेकर अपने हेयर रूट्स पे अच्छी तरह से मसाज करें हल्के हाथों से। आप इसको अच्छी तरह से अपने पूरे बालों में लगा लीजिए, हेयर रूट्स पर भी मेन और सिरों तक लगा के आप इसको पूरी रात इसको ऐसे ही रहने दीजिए। अगर आपके पास रात को टाइम नहीं है तो आप इसको एटलीस्ट दो घंटे तक के लिए दिन में ज़रूर लगा के रखें। उसके बाद आप इसको किसी नॉर्मल शैम्पू से या अपने फेवरेट शैम्पू से हेयर वॉश कर लें और आप इसको हफ्ते में तीन से चार बार ज़रूर यूज़ करें, तभी आपको इसका पूरा रिजल्ट मिलेगा। आई होप आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ में ही नोटिफिकेशन बेल दबाएं अपडेट्स के लिए। मिलते हैं अगली न्यू और अच्छी वीडियो के साथ। And thanks so much for watching. Bye bye.